दोस्तों, आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ जो हमारे वाइट कपड़े हो जाते हैं, जिन पे दाग लग जाते हैं, उनको हम घर पे ही कैसे नीट एंड क्लीन करें। जैसा कि आप ये शर्ट देख रहे हैं, इसमें चाय के निशान लगे हुए हैं। मैंने इसमें मशीन में इसको कई बार वॉश भी कर लिया है, बट ये जो निशान है पॉकेट के ऊपर, ये बिल्कुल भी नहीं जा रहा है। चाय की दाग वाली शर्ट को हम घर पे ही कैसे वॉश करें, बिल्कुल चमकदार बनाएँ। जैसे इसको हम वॉश करेंगे तो शर्ट का जो अभी कलर आपको शो हो रहा है, इससे भी चेंज हो जाएगा, क्योंकि वो पूरी शर्ट पे इफ़ेक्ट करेगा, सिर्फ इस दाग पे नहीं। इसको बिल्कुल नीट एंड क्लीन एंड सफ़ेद और चमकदार बनाए, वो भी बिल्कुल कम मेहनत के। तो यहाँ बाल्टी में मैंने पानी ले लिया है, एक ही शर्ट है इसलिए मैंने थोड़ा कम ही पानी लिया है। अब इसके अंदर जो भी आप डिटर्जेंट यूज़ करते हैं उसकी दो चम्मच आप इसके अंदर मिक्स कर दीजिए। अब इसको चम्मच से ही थोड़ा राउंड राउंड घुमा दीजिए, थोड़े से मतलब झाग उठ जाएँगे इसके अंदर। ये है rin ala, जिससे कि हम इस दाग को हटाएँगे। इस इसमें मेन चीज़ है rin ala, इसको हम हिंदी में ब्लीच भी बोलते हैं। ये हम एक ढक्कन इसके अंदर डालेंगे। ये देखिए, एक ढक्कन ही मैं इसके अंदर यूज़ करूँगी। अब इसको चम्मच से थोड़ा अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो हैंड्स ग्लव्स का भी यूज़ कर सकते हैं अगर आप ब्लीच में हाथ नहीं लगाना चाहते हैं तो, बट ये थोड़ा सा डाइल्यूज होता है तो ये ज़्यादा इफ़ेक्ट नहीं करता है। कपड़े धोने में तो हमें हाथों का इस्तेमाल करना ही होता है। तो इस पानी में अब मैं अपनी शर्ट जिसमें चाय का दाग है, ये मैं डुबो के रख दूँगी। इसको सिर्फ हम पाँच से सात मिनट ही डुबो के रखेंगे, हमें आधा घंटा रखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इतना ज़्यादा दाग भी नहीं है और वैसे भी इतनी जल्दी ये इफ़ेक्ट कर जाता है। तो इसे डुबो के मैंने रख दिया है अभी। ये बहुत ही असरदार है दोस्तों, जो ट्रिक मैं आपके साथ ये शेयर कर रही हूँ आप इसको ज़रूर इस्तेमाल करें। देखेंगे आप अपने वाइट कपड़े बिल्कुल ही चमकदार हो जाएंगे। और अब जैसे पाँच से सात मिनट हो गई हैं, तो जहाँ पे भी दाग है मैं इसको थोड़ा सा हाथ से रब कर रही हूँ। इस पानी को ले लेके आप बीच बीच में ऐसे मिक्स करके तब रब कीजिएगा।
अभी मैं आपको इस शर्ट को बिल्कुल वाइट करके दिखाती हूँ दोस्तों। ऐसा नहीं है कि मैं इसको ब्रश से रब कर रही हूँ या कुछ है, सिर्फ हाथों से ही रगड़ रही हूँ आपके सामने ही। ये बिल्कुल चमकदार हो जाएगी और इसके जो कॉलर है बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो जाएंगे वो भी। आपको भी जब भी किसी भी वाइट कपड़े को चमकाना हो, नीट एंड क्लीन करना हो, तो आप भी इस ट्रिक का इस्तेमाल ज़रूर करें। आपको जब भी लगे कि शर्ट थोड़ी सी काली हो गई है, कई बार हो जाती है, पीली पीली पड़ने स्टार्ट हो जाती हैं, आप महीने में एक बार इसका यूज़ ज़रूर कर सकते हैं वाइट कपड़ों पर। ये बिल्कुल वाइट कर देता है कपड़ों को ना, देखने में भी सुंदर लगती है। आप ये लिक्विड ब्लीच थोड़ी डाइल्यूट होती है, इसलिए ज़्यादा हमारे कपड़ों पर इफ़ेक्ट नहीं करती है। जैसे कपड़ा ख़राब होने का डर रहता है या कुछ है, इससे ऐसा कोई इशू नहीं होता है। बस ये कपड़ों को जो दाग धब्बे है उसको रिमूव करती है और आपके हाथ भी सेफ़ रहते हैं इससे। क्योंकि मैं ऑलमोस्ट ये सब काम में ऐसे जो होते हैं, आपने देखा होगा मेरी पहली वीडियो में भी मैं ग्लव्स यूज़ करती हूँ, तो इसमें मुझे ग्लव्स की ज़रूरत नहीं पड़ी है। अगर हम इसको डायरेक्ट उस कपड़े पे अगर यूज़ करते तो हमें ग्लव्स की ज़रूरत शायद पड़ती, बट अगर पानी में मिक्स करके करेंगे तो हमें ग्लव्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए बस मुझे इतना ही टाइम लगा है आपके सामने जो मैं इसे मैंने यूज़ किया है इसको। बस अब मैं इसको दूसरे पानी में वॉश कर दूँगी। अब हम इसको दो बार अच्छे पानी में वॉश कर लेंगे। देखिए मेरी बाल्टी में आपको झाग दिखे होंगे साबुन का। अब हम इसे अच्छे पानी में वॉश कर लेंगे, थोड़ा खोल खोल के। उसके बाद मैं आपको पूरी ये खोल के ओपन करके दिखाऊंगी। मुश्किल से मुझे पाँच से सात मिनट भी नहीं लगे हैं इसको वॉश करने में। हाँ, लेकिन हमें भी इसके, इसको अच्छे से पानी में से निकालना है ताकि इसमें साबुन ना रहे। देखिए निशान बिल्कुल जा चुका है, क्योंकि वैसे भी हमें जब डेली यूज़ के कपड़े हम वॉश करते हैं वो भी हम अच्छे से साबुन निकालना होता है पानी में से, नहीं तो रैशेज होने का डर रहता है, खुजली लग जाती है। और अगर कपड़ों में साबुन रह जाता है तो हम जब प्रेस करते हैं कपड़ों पर तो पीलापन आ जाता है। वो जो वाइट कपड़े हमारे ज़्यादातर पीले हो जाते हैं वो उसी वजह से होते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मेरी शर्ट बिल्कुल साफ़ हो चुकी है, आपको दिख रही होगी पॉकेट पे कोई भी निशान नहीं है। और जो इसका कलर पहले था ये उससे भी ज़्यादा वाइट हो गई है और कॉलर भी बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो चुके हैं इसके। और आपको एक टिप्स और देना चाहूँगी, जो भी हमारे वाइट कपड़े होते हैं उसको हमेशा सनलाइट में ही सुखाएं, उसमें उसकी जो सफ़ेदी है और उभर कर आती है। और जो अनदर हमारे कलर वाले कपड़े होते हैं उसको सनलाइट में ना सुखाएं। सनलाइट में सुखाने से वाइट कपड़े का जो कलर है और निखर के आता है।